हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, protein synthesis का लास्ट स्टेप translation. इससे पहले हम Central Dogma के अंदर दो स्टेप पूरे कर चुके हैं। Central Dogma जिसके अंदर रेप्लिकेशन भी होता है, ट्रांसक्रिप्शन भी होता है, और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन को भी नया कॉन्सेप्ट जो था वो Central Dogma का टेमिन और बाल्टीमोर साइंटिस्ट ने दिया। तो रेप्लिकेशन में तो डीएनए से डीएनए की फॉर्मेशन होती है, ट्रांसक्रिप्शन के अंदर हमने देखा किस प्रकार डीएनए आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम की सहायता से आरएनए का निर्माण करता है। अब लास्ट स्टेप है translation. जब सेल के द्वारा या एक डीएनए के द्वारा जब प्रॉपर तरीके से तीनों प्रकार के आरएनए बन जाते हैं तो उन आरएनए को साइटोप्लाज्म के अंदर प्रोटीन संश्लेषण के लिए भेज दिया जाता है, एमआरएनए, m-RNA, r-RNA और t-RNA। तो उस पूरे प्रोसेस को जिसके अंदर तीनों आरएनए मिलकर प्रोटीन संश्लेषण को पूरा करते हैं, प्रोटीन का निर्माण करते हैं, उस प्रक्रिया को हम बोलते हैं translation या अनुवादकरण। ये protein synthesis का लास्ट स्टेप है। इसके बाद हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम protein synthesis का translation का फर्स्ट स्टेप पढ़ेंगे, सेकंड और थर्ड स्टेप वो बाद में देखेंगे उसमें क्या-क्या होता है। तो यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया गया है वो प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर किस प्रकार से प्रोटीन संश्लेषण होता है, ये एस्चेरिचिया कोलाई के अंदर अध्ययन किया गया और एस्चेरिचिया कोलाई का एग्जाम्पल लेकर इस प्रोटीन संश्लेषण को समझाया गया है। प्रोटीन संश्लेषण का translation या अनुवादकरण मतलब कि आरएनए के द्वारा अमीनो एसिड्स को पॉलीपेप्टाइड चेन के द्वारा जोड़ना और उन चेन्स के द्वारा प्रोटीन का निर्माण होना ही translation कहलाता है। Central Dogma का कॉन्सेप्ट हम समझ चुके हैं। Central Dogma को यदि हमने समझना है तो इसी डिस्क्रिप्शन के अंदर उस वीडियो का लिंक दे रखा है, वहाँ से आप Central Dogma समझ सकते हो। यदि Central Dogma आपके लिए एक नई चीज़ है, यदि आप समझ चुके हो तो ये टॉपिक आसानी से आगे समझ में आ जाएगा। तो protein synthesis हम प्रोकैरियोटिक एस्चेरिचिया कोलाई के अंदर हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार प्रोटीन संश्लेषण होता है। प्रोटीन संश्लेषण एस्चेरिचिया कोलाई के अंदर अध्ययन करने के बाद ये पाया गया कि translation प्रोसेस जो होता है वो डिफरेंट फैक्टर्स के द्वारा, डिफरेंट एंजाइम के द्वारा पूरा होता है। यहाँ पर क्या हुआ, एक ट्रांसक्रिप्टेड mRNA की स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है, जिसका एक फाइव सिरा है और दूसरा थ्री सिरा है। ये हम समझ चुके हैं पहले ही कि ट्रांसक्रिप्शन जो होता है वो हमेशा फाइव टू एंड थ्री एंड पर होता है और वो डीएनए की थ्री टू फाइव स्ट्रैंड वाले टेम्पलेट स्ट्रैंड पर होता है। ट्रांसक्रिप्शन कैसे होता है, ट्रांसक्रिप्शन के अंदर कौन-कौन से एंजाइम काम में लिए जाते हैं, वो यदि आपने समझना है तो इसी वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन दे रखा है ट्रांसक्रिप्शन यूनिट और ट्रांसक्रिप्शन डिफरेंट टाइप के m R N A, r R N A और टी आर एन ए की फॉर्मेशन कैसी होती है, तो वहाँ से आप समझ सकते हो। आज हम समझेंगे translation, अनुवादकरण आरएनए के द्वारा प्रोटीन का निर्माण कैसे होता है या किस प्रकार अमीनो एसिड जो होते हैं वो प्रोटीन का निर्माण करती है, अमीनो एसिड्स की इकाइयाँ जुड़कर प्रोटीन का फॉर्मेशन करती है। तो translation को मेनली तीन स्टेप में बांटा गया है, initiation प्रारंभन, एलोंगेशन विवर्धन और टर्मिनेशन मतलब कि अंत करना, उसका टर्मिनेट कर देना, मतलब कि प्रोटीन संश्लेषण के तीन स्टेप होते हैं अनुवादकरण के, initiation, एलोंगेशन और टर्मिनेशन। आज हम इस वीडियो के अंदर केवल initiation समझेंगे, प्रारंभन पर समझेंगे, क्योंकि प्रारंभन जो स्टेप है वो सबसे टिपिकल स्टेप होता है प्रोटीन संश्लेषण का। जैसे रेलगाड़ी को पटड़ी पर चढ़ाना सबसे टेढ़ा काम होता है, जब रेलगाड़ी पटड़ी पर चढ़ जाती है तो फिर आसानी से वो अपना सफ़र तय करती है। इसी तरीके से ये प्रोटीन संश्लेषण का initiation है, मतलब कि रेलगाड़ी को पटड़ी पर चढ़ाना है। तो ये चढ़ेगी कैसे, किस प्रकार प्रोटीन संश्लेषण आरएनए मिलकर, तीनों प्रकार के आरएनए होते हैं, एमआरएनए, r-RNA और t-RNA। mRNA ये अनुवांशिक सूचनाएं लेकर आता है, इसके बारे में ज़्यादा नहीं हम समझेंगे क्योंकि हम पहले ये टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं। एमआरएनए का काम क्या होता है, एमआरएनए किस प्रकार अपने आप को प्रोटीन संश्लेषण में या अनुवांशिक सूचनाओं का किस प्रकार से वो लेकर आता है। तो फर्स्ट स्टेप हम पढ़ते हैं initiation. Initiation से पहले हम थोड़ा सा टॉपिक रिवाइज करते हैं। हमने टॉपिक पढ़ा था अमीनो एसाइलेशन। अमीनो एसाइलेशन मतलब कि t-RNA के साथ अमीनो एसिड्स को जोड़ना। Amino acid t-RNA synthetase enzyme होता है जो क्या करता है, अपने साथ t-RNA के साथ अमीनो एसिड्स को जोड़ने में हेल्प करता है। या आप ये कह सकते हैं कि एक अमीनो एसिड्स को एक्टिव करना और एक्टिव करके उसे t-RNA के साथ जोड़ना सबसे पहले प्रोसेस में दिया जाता है, उसे बोलते हैं अमीनो एसाइलेशन। लेकिन initiation के अंदर अमीनो एसाइलेशन के अंदर कुछ और स्टेप फॉलो होते हैं। ये अमीनो एसाइलेशन मैं ट्रांसक्रिप्शन के अंदर समझा चुका हूँ किस प्रकार से एक अमीनो एसिड्स t-RNA के साथ एटीपी ऊर्जा का उपयोग करते हुए, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट ऊर्जा का यूज़ करते हुए अमीनो एसिड t-RNA बनाता है और उसके लिए एंजाइम जो होता है वो amino acid t-RNA synthetase enzyme होता है जो अमीनो एसिड t-RNA कॉम्प्लेक्स बनाता है, मतलब कि अमीनो एसिड को t-RNA के साथ जोड़ देता है और इनऑर्गेनिक फास्फेट जो होती है वो उससे अलग हो जाती है दूसरे अमीनो एसिड्स को जोड़ने के लिए या एएमपी को वापस एटीपी में बदलने के लिए।
तो initiation में क्या होगा, initiation कोडोन जो होता है वो ए यू जी होता है, ए यू जी initiation codon होता है जो एम आर एन ए के ऊपर सबसे पहले पाया जाता है। मतलब कि ये संकेत देता है कि इस स्थान से प्रोटीन संश्लेषण को शुरू करना है या इस स्थान से प्रोटीन का संश्लेषण शुरू करना है। तो ये डीएनए के द्वारा पहले से ही प्री डिफाइन होता है कि किस प्रकार आरएनए जो है वो प्रोटीन संश्लेषण शुरू करेगा, तो कहाँ से शुरू करेगा। तो ए यू जी जिसको initiation कोडोन बोलते हैं, और हमने जेनेटिक कोड में देखा कि ए यू जी मुख्य रूप से एक अमीनो एसिड्स को भी कोड करता है, उस अमीनो एसिड्स को बोलते हैं मेथायोनिन, और दूसरा ये initiation कोडोन के रूप में भी जाना जाता है। तो जो भी आरएनए की यूनिट हैं या जो भी बाकी t-RNA हैं या r-RNA हैं, उन्हें कैसे पता चलेगा कि ये ए यू जी initiation codon वाला कोडोन है। हो सकता है ये ए यू जी यहाँ भी आ जाए, तो उस समय क्या होगा, केवल एक अमीनो एसिड जोड़ने वाला कोड होगा, वो initiation कोडोन नहीं होगा। तो इस बात को पूरी तरह से वेरीफाई करने के लिए initiation प्रोसीजर के अंदर वो सभी सावधानियां रखी जाती हैं जो प्रोटीन संश्लेषण के लिए आवश्यक होती है, क्योंकि यदि गलत अमीनो एसिड या गलत टाइप के initiation हो गया तो वहाँ से फिर गलत टाइप की प्रोटीन बन जाएगी। अब देखो ये initiation तो यहाँ से शुरू करना है, ये दूसरा अमीनो एसिड आ गया। अब मान लो इस initiation इसने यहाँ से शुरू कर दिया तो ये जो पार्ट है प्रोटीन का वो क्या हो जाएगा, यहाँ से अलग हो जाएगा, तो हमारी बॉडी के अंदर अलग टाइप की प्रोटीन बनेगी। Initiation यदि यहाँ से स्टार्ट हुआ तो उससे आगे जो है वो अलग प्रोटीन बनेगी। इस अमीनो एसिड वाली प्रोटीन हमारे पास बॉडी में प्रेजेंट नहीं होगी। हो सकता है इस अमीनो एसिड की जो इंपॉर्टेंस है वो बराबर दूसरे अमीनो एसिड्स के बराबर हो। तो इस बात का स्पेशल विशेष रूप से ये ध्यान रखा जाता है कि initiation कोडोन से ही प्रोटीन संश्लेषण हो, क्योंकि डीएनए ने अपना एक कोडोन दे दिया कि मुझे इस कोडोन के अकॉर्डिंग या इन अमीनो एसिड्स के अकॉर्डिंग क्या चाहिए, सेल के अंदर प्रोटीन चाहिए, पॉलीपेप्टाइड चेन चाहिए। अब मान लो यहाँ से इनिशिएट होता है तो ये अमीनो एसिड किसी भी तरीके से हमारी बॉडी के अंदर काम नहीं आएगी और डीएनए को जिसकी ज़रूरत थी वो ज़रूरत सेल की पूरी नहीं कर पाएगा। तो इसे समझने के लिए या इसको पूरी तरह से 100% परफेक्ट रखने के लिए इसमें 1% भी गलती की गुंजाइश नहीं होती है। तो हम समझ रहे थे initiation codon, A U G initiation codon क्या होता है या किस प्रकार initiation कोडोन को पहचाना जाता है। तो t-RNA क्या करता है, अमीनो एसाइलेशन प्रोसेस के द्वारा t-RNA क्या करता है, अपने साथ मेथायोनिन को जोड़ लेता है। अब यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि हमारी सेल के अंदर दो प्रकार के t-RNA पाए जाते हैं।
हमारे सेल के अंदर दो प्रकार के टीआरएनए पाए जाते हैं। एक सिंपल टीआरएनए जो एयूजी को पहचानते हैं, उसका एंटीकोडॉन होता है, मतलब कि initiation के लिए या एयूजी को पहचानने वाले दो एंटीकोडॉन वाले टीआरएनए पाए जाते हैं जिनके पास एयूजी का एंटीकोडॉन होगा। अब कौन सा टीआरएनए initiation कोडॉन के साथ जुड़ेगा, मतलब कि दोनों के पास इसका क्या होगा, सी ए और यू, ये इसका कॉम्प्लीमेंट्री, इसके साथ एंटीकोडॉन होगा। तो दो टीआरएनए जो हैं वो क्या करते हैं अपने साथ एडेनिन के साथ यू ए और सी, तो यू ए और सी ये एंटीकोडॉन उसके पास होगा, लेकिन कौन सा टीआरएनए जो है वो इसके साथ initiation कोडॉन के साथ जुड़ेगा, इसको वेरीफाई करने के लिए क्या होते हैं, टीआरएनए क्या कर दिया अपने साथ मेथायोनिन अमीनो एसिड्स को जोड़ लेगा, क्योंकि वो मेथायोनिन को ही जोड़ेगा, क्योंकि एयूजी मेथायोनिन को कोड करता है। अब वहाँ से क्या होगा, टीआरएनए मेथायोनिन कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। ये हमारा प्रोसेस हो गया एमिनो एसाइलेशन, जिसके अंदर एटीपी भी खर्च होगी और एटीपी खर्च होगा, टीआरएनए सिंथेटेज एंजाइम भी यूज़ होगा और उसकी सहायता से एक टीआरएनए मेथायोनिन हमारे पास बन गया। अब यहाँ पर सेकंड स्टेप लिया जाता है फॉर्माइलेशन या फॉर्मुलेशन। ये इंपॉर्टेंट स्टेप है, मतलब कि ये टीआरएनए को initiation कोडॉन पहचानने के लिए हेल्प करेगा। यहाँ क्या होगा, टीआरएनए और मेथायोनिन के साथ एक फॉर्मिल ग्रुप जुड़ता है, एक फॉर्मिल ग्रुप जुड़ता है जिसके कारण उसको फॉर्मिल मेथेनॉल टीआरएनए मेथायोनिन बोलते हैं, और उसके पास स्पेशल एक टैग बन जाता है एफ का, मतलब कि टीआरएनए मेथायोनिन तो सिंपल बना, वो तो सिंपल अमीनो एसिड्स को कोड करेगा, लेकिन यदि उसके साथ फॉर्मिल ग्रुप और जुड़ जाता है जिसके अंदर एन टेन मतलब एक लंबी चेन होती है फॉर्मिल ग्रुप की, वो फॉर्मिल ग्रुप जब उसके साथ जुड़ जाता है, किसके साथ, टीआरएनए मेथायोनिन ग्रुप के साथ जब जुड़ जाता है तो वो फॉर्मिल मेथोनिल टीआरएनए मेथायोनिन बनता है और एक विशेष टाइप का टैग एफ अपने साथ लेकर जाता है। ये टैग ही क्या करता है, initiation कोडोन को पहचानता है। तो जिस टीआरएनए के साथ मेथायोनिन जुड़ा हुआ है और फॉर्मिल ग्रुप और जुड़ा हुआ है, वो टीआरएनए यहाँ पर आकर जुड़ेगा, मतलब कि इसे formylated tRNA amino acyl group बोलते हैं, formylated tRNA amino acyl T बोलते हैं, क्योंकि ये क्या करेगा, जिसके पास एफ टैग लगा हुआ टीआरएनए आएगा वो क्या होगा, स्पेशल initiation कोडोन के पास ही जाएगा। तो ये initiation बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर होता है, इसमें गलती की गुंजाइश बहुत ही रेयर होती है।
यदि बाय चांस ये टी आर एन ए बन गया और टी आर एन ए ने गलत टाइप से अपने साथ अमीनो एसिड्स को जोड़ दिया, तो उसके बाद किसी भी तरीके से कोई भी तरीका नहीं है कि इस टी आर एन ए को उस कोडोन के साथ जोड़ने से रोका जा सके। तो यही स्टेप होता है जिसकी सहायता से टी आर एन ए को रोका जा सकता है या टी आर एन ए को गलती करने से रोका जा सकता है। और गलती करने का मतलब गलत जगह से initiation शुरू होना। वो गलती गुंजाइश कौन दूर करता है? फॉर्मिल ग्रुप। फॉर्मिल ग्रुप क्या होगा? वो टी आर एन ए के साथ जुड़कर उस गलती को दूर कर देता है, क्योंकि दो टाइप के टी आर एन ए होते हैं और दोनों टाइप के टी आर एन ए में से एक टी आर एन ए को ही सही स्थान पर जुड़ना है। दूसरा टी आर एन ए जो होगा वो सिंपल अमीनो एसिड ए यू जी या मेथायोनिन को ही लेकर आएगा, वो जुड़ते चले जाएंगे। ये तो था initiation, अमीनो एसाइलेशन हुआ, अमीनो एसिड टी आर एन ए जुड़ा, लेकिन वो सभी स्टेप के अंदर होता है अमीनो एसाइलेशन। प्रत्येक बार टी आर एन ए जो होगा अपने अकॉर्डिंग अमीनो एसिड एंटीकोडॉन के अकॉर्डिंग अमीनो एसिड्स को जोड़ता चला जाएगा और अमीनो एसिड्स जो होंगे वो अपने आप टी आर एन ए के साथ जुड़कर अमीनो एसिड टी आर एन A group बना लेंगे। initiation के अंदर फॉर्मिल ग्रुप जुड़ना जरूरी है ताकि वो क्या कर सके, initiation फैक्टर या initiation कोडोन को पहचान सके। उसके बाद हम देखें initiation ये हो गया, उसके बाद तीन स्टेप होते हैं initiation को पूरा करने के लिए। हम प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर protein synthesis पढ़ रहे हैं, translation पढ़ रहे हैं, तो प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर राइबोसोम जो होते हैं वो एट्टी, सेवेंटी एस टाइप के पाए जाते हैं, जिसकी एक सब यूनिट थर्टी एस होती है, दूसरी सब यूनिट फिफ्टी एस होती है। प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर राइबोसोम होता है सेवेंटी एस टाइप का होता है। सेवेंटी एस टाइप के आरएनए की एक बड़ी सब यूनिट और एक छोटी सब यूनिट जो होती है वो दो सब यूनिट में बंटी होती है। और मैंने आपको बताया भी था r-RNA की स्ट्रक्चर के अंदर और या राइबोसोमल आरएनए की स्ट्रक्चर के अंदर कि ये दोनों सब यूनिट क्या होती हैं, साइटोप्लाज्म के अंदर बिखरी हुई कंडीशन में होती है, हमेशा दोनों अलग-अलग रहती हैं। जब तक सेल को मैग्नीशियम आयन की कंसंट्रेशन नहीं दी जाएगी तब तक ये दोनों सब यूनिट हमेशा अलग-अलग रहती है। और जैसे ही मैग्नीशियम आयन की कंसंट्रेशन मिल जाती है, इसका मतलब ये होता है कि सेल को प्रोटीन संश्लेषण प्रारंभ करना है, और प्रोटीन संश्लेषण प्रारंभ करना होगा तो दोनों सब यूनिट्स को इकट्ठा आना होगा। ये दोनों सब यूनिट्स एक साथ इकट्ठी नहीं आती हैं, ये बारी-बारी से क्या होती हैं, अपने एक दूसरे के साथ जुड़ती हैं। वो कैसे जुड़ेंगी अब समझते हैं डायग्राम के द्वारा। फर्स्ट जो है स्टेप क्या होगा, एक थर्टी एस सब यूनिट, छोटी सब यूनिट जो होगी उसके साथ एक initiation फैक्टर थ्री, प्रारंभिक कारक, जिसका नाम नहीं डिफाइन किया गया उसको प्रारंभिक कारक ही बोला गया है। initiation फैक्टर थ्री जो है वो जुड़ता है। initiation फैक्टर थ्री जुड़ने का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि इसके साथ जल्दी से कोई भी बड़ी सब यूनिट फिफ्टी एस की आकर नहीं जुड़ती है। जब तक initiation प्रोसीजर प्रारंभ नहीं हो पाता है तब तक फिफ्टी एस सब यूनिट को रोकने के लिए ये initiation फैक्टर इसके साथ जुड़ जाता है, क्योंकि जब initiation फैक्टर इसके साथ नहीं जुड़ेगा तो इस सिरे को क्या कर लेगा, 50 एस सब यूनिट क्या करेगा, लॉक कर देगा, उसे आप वहाँ से ढक देगा, जिसके कारण प्रोटीन संश्लेषण का translation प्रोसीजर स्टार्ट नहीं होगा। तो ये क्या करता है initiation फैक्टर, initiation फैक्टर इस थर्टी एस सब यूनिट के पास आकर जुड़ जाता है ताकि initiation प्रोसीजर को प्रारंभ किया जा सके। अब initiation फैक्टर की प्रेजेंस में क्या होगा, 50 सब एस सब यूनिट जो होगी वो इस initiation फैक्टर के बिना या मर्जी के बिना इसके साथ नहीं जुड़ पाएगी। मतलब कि एक तरह की प्रोटेक्शन देती है कि 50 सब यूनिट इस साइड को लॉक ना करे, इसके ऊपर पूरी तरह से बंद ना कर दे इसको। उसके बाद क्या होगा, 50 जो थर्टी एस सब यूनिट है उसके में जो भी राइबोसोमल सब यूनिट उसके दो पार्ट होते हैं, एक पी साइट और एक ए साइट। पी साइट को हम बोलते हैं पेप्टाइडल साइट और ए साइट को हम बोलते हैं amino acyl site. P site को हम बोलते हैं पेप्टाइडल साइट और ए साइट को हम बोलते हैं अमीनो एसिल साइट। मतलब कि पी साइट के ऊपर पेप्टाइड बॉन्ड बनने का क्रम बनता है और ए साइट के ऊपर अमीनो एसिल साइट है, वहाँ पर नया अमीनो एसिड आकर जुड़ता चला जाता है। मतलब कि ये एलोंगेशन का प्रोसीजर है। यहाँ पर अमीनो एसिड क्या करेगा, थ्री एस जो भी राइबोसोमल सब यूनिट है, चाहे वो फिफ्टी एस हो चाहे थर्टी एस हो, दोनों के पास दो भाग होते हैं, पी साइट और ए साइट। पी साइट जो है उसके साथ पेप्टाइड बॉन्ड बनने का साइट होता है, अमीनो एसिड के जो दूसरे अमीनो एसिड उससे पेप्टाइड बॉन्ड बनाएगा और ए जो होगा वो अपने साथ अमीनो एसिड को जोड़ने का काम करेगा। अब फर्स्ट फैक्टर जो है वो initiation फैक्टर थर्ड है, वो यहाँ पर आकर जुड़ा किसके साथ, थर्टी एस सब यूनिट के साथ। दूसरे, दूसरे स्टेप में क्या होगा, ये thirty S sub unit initiation factor वाली एम आर एन ए को अपने साथ अटैच करती है और एम आर एन ए को अपने साथ उस स्थान पर अटैच करेगी जहां पर उसका initiation कोडोन होगा, मतलब कि ए यू जी होगा। ए यू जी वाले कोडोन पर अपने पी सिरे को सबसे पहले वो थ्री थर्टी एस सब यूनिट अपने साथ जोड़ लेती है। ये इसका सेकंड स्टेप है। इस सेकंड स्टेप के बाद क्या होता है, यहाँ पर जैसे ही पी सिरे के साथ एम आर एन ए का initiation कोडोन, पूरा एम आर एन ए जो बना था वो एम आर एन ए पूरा का पूरा यहाँ पर आकर जुड़ जाता है किसके साथ, सबसे पहले थर्टी एस सब यूनिट के साथ। इसीलिए initiation फैक्टर जो होता है वो अपने को यहाँ पर रोक लेता है ताकि फिफ्टी एस सब यूनिट से पहले कौन जुड़ जाए, यहाँ पर एम आर एन ए आकर जुड़ जाए। जैसे ही एम आर एन ए आकर जुड़ जाता है उसके बाद initiation फैक्टर के द्वारा जो फॉर्मिल टी आर एन ए methionine बना, क्योंकि उसको पता है कि मुझे कहाँ जुड़ना है, initiation कोडोन पर जुड़ना है, तो वो फॉर्मिल एथायोनिन वाला जो initiation जो t-RNA है वो आकर यहाँ पर आकर जुड़ जाता है, जिसको एफ मेट बोलते हैं। इसको मतलब वो समझाता है, वो समझ जाता है कि यहाँ पर initiation फैक्टर है, वो उसकी प्रक्रिया पहले से ही पूरी कर लेता है, इसलिए translation के अंदर किसी भी तरीके से गलती की गुंजाइश नहीं होती। तो ये क्या होगा, ये थर्टी एस सब यूनिट के साथ पहले क्या जुड़ा, m R N A जुड़ा, पी सिरे के ऊपर आकर जुड़ा, और पी सिरे पर आकर ये जो फॉर्मुलेटेड t-RNA बना, जो initiation कोडोन लेकर आता है, उस कोडोन के अकॉर्डिंग वो t-RNA को यहाँ पर आकर जोड़ लेता है। मैंने बताया था आपको दो प्रकार t-RNA होते हैं, एक सिंपल t-RNA और दूसरा t-RNA अपने आप को फॉर्मुलेटेड करता है, उसके साथ फॉर्मल ग्रुप आकर जुड़ता है। इसका मतलब उस t-RNA की पहचान होती है कि वो t-RNA कहाँ आकर जुड़ेगा, initiation फैक्टर के ऊपर या initiation कोडोन पे जुड़ेगा। तो दो स्टेप पूरे हो गए। पहले स्टेप में initiation फैक्टर जुड़ा थर्टी सब यूनिट के साथ, दूसरे स्टेप में क्या हुआ, थर्टी सब यूनिट के साथ m R N A जुड़ा और m R N A के साथ कौन आकर जुड़ गया, t-RNA, फॉर्मुलेटेड t-RNA, जो initiation फैक्टर वाला t-RNA होगा उसके पास initiation कोडोन का एंटीकोडोन होगा। उसके बाद थर्ड और लास्ट स्टेप में क्या होगा, हमारे पास दो सब यूनिट थी, फर्स्ट सब यूनिट सबसे पहले आई, उसने m R N A को अपने साथ जोड़ लिया, m R N A के बाद उसने t-RNA को जोड़ा, t-RNA के पास क्या था, मेथायोनिन था, कौन सा मेथायोनिन, फॉर्मुलेटेड। थर्ड स्टेप और अंतिम स्टेप में क्या होता है, इसके पास फिफ्टी एस सब यूनिट आकर और जुड़ जाती है और इस तरह से ये initiation कॉम्प्लेक्स बनता है। इसके लिए initiation फैक्टर टू काम करता है और कुछ मात्रा में जीटीपी की एनर्जी को यूज़ किया जाता है, जिसको ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट जो होती है वो ग्वानोसिन डाइफॉस्फेट में बदल जाता है और initiation फैक्टर टू जो होता है वो फिफ्टी एस सब यूनिट को यहाँ पर जोड़ लेता है। तो इसके भी क्या होंगे, यहाँ पर पी सिरे होंगे, तो पी सिरा ये भी होगा और इसका भी क्या होगा, ये ए सिरा होगा। तो ये पी सिरे वाले m R N A के अंदर जो थर्टी सब यूनिट है उसके साथ पी सिरे को जोड़ लेता है और फिफ्टी एस का जो ए सिरा है वो थर्टी एस सब यूनिट के ए सिरे को जोड़ लेता है और इसे हम बोलते हैं initiation कॉम्प्लेक्स या initiation पूरा का पूरा यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। ये जो initiation है मोस्ट इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर किसी भी तरीके से गलती होती है, यदि यहाँ की बजाय यहाँ जुड़ जाए तो ये अमीनो एसिड, इससे पहले के जो अमीनो एसिड जुड़ने थे या इससे जो रिलेटेड प्रोटीन का निर्माण होना था वो प्रोटीन का निर्माण नहीं होता है। इसीलिए इसको फॉर्मुलेटेड किया जाता है ताकि सही और परफेक्ट तरीके से क्या किया जाए, वहाँ पर t-RNA जो है वो जुड़े और आगे initiation फैक्टर है वो स्टार्ट हो। तो ये था initiation. एलोंगेशन और टर्मिनेशन जो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि सबसे टिपिकल प्रोसीजर था initiation का। एलोंगेशन और टर्मिनेशन सबसे आसान है, क्योंकि एक बार ये जो प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता है तो आगे आने वाले अमीनो एसिड्स जो होते हैं वो आसानी से इस mRNA के ऊपर अपने आप जुड़ते चले जाते हैं। कैसे जुड़ते हैं, उनका किस प्रकार से उसमें एंजाइम काम में होंगे, किस प्रकार से वो अपने आप को वहाँ पर जोड़ेंगे, किस प्रकार पेप्टाइड बॉन्ड बनाएंगे, वो हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, ये टॉपिक समझ में आया है, तो प्लीज़ इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।